हाय चलिए कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे हैं। चलिए मैं अच्छी नहीं थी कुछ दिन पहले। एट्थ ऑफ अगस्त को मेरे साथ कुछ हादसा हो गया। आई I mean mean, हादसा इन द सेंस मुझे बहुत बुरी तरीके से एलर्जिक रिएक्शन हुई थी मेरी पूरी फेस पे। मैंने शॉर्ट्स अपलोड किया है तो शायद आप लोगों ने देखा होगा या फिर नहीं तो शॉर्ट्स जाके देख लीजिए सब, बट शॉर्ट्स पे डिटेल नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि क्या हुआ था। एट्थ ऑफ अगस्त को सडनली दोपहर को मेरी जो ये चिन एंड ये ये एरिया है यहाँ पे मुझे बहुत ज़्यादा इचिंग और जलना मुझे स्टार्ट हुआ था around four twenty five kind of ऐसे कुछ टाइम पे। उसके मैंने मम्मी को पूछा, मम्मी मुझे यहाँ पे बहुत इचिंग हो रही है, मुझे बहुत यहाँ पे बहुत जल रहा है, तो क्या हुआ, आप देखो ज़रा। तो उन्होंने बोला कुछ नहीं है। मैंने बारी बारी पूछ रही थी कि यहाँ पे रेड हुआ क्या नहीं, क्योंकि मुझे एलर्जीज़ होते हैं। सडनली मुझे एक जगह पे इचिंग होती है और एलर्जीज़ हो जाती है, तो मेरी रिकॉर्ड है। तो उन्होंने बोला कुछ नहीं है, तो मैंने ज़्यादा इग्नोर नहीं किया। तो आ, तो मैंने सोचा ठीक है अभी शाम को मैं फ़्रेश होती हूँ, शावर लेती हूँ और अपनी स्किन केयर कंप्लीट करती हूँ। तो मैंने वही किया। जब मैंने शावर लिया, जब मैंने फेस के ऊपर फेस वॉश यूज़ किया, उसके बाद मेरी पूरी फेस जो है हॉट होने लग जाती है, बहुत ज़्यादा बर्निंग सेंसेशन होने लग जाती है और बहुत हॉट होती है। मतलब यही होती है जब भी मुझे कोई भी एलर्जिक infection या फिर एलर्जिक कॉन्टामिनेशन मेरे फेस पे या फिर बॉडी के कोई पार्ट में मुझे होता है, तो वो एरिया बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करने लग जाता है उसी टाइम पे। तो मुझे मुझे समझ आ गया था कि चलो अब बिगड़ने वाला है। Suddenly within a second within a second तो तब मैंने कौन सा फेस वॉश यूज़ किया था मैं आपको वो सब कुछ दिखाऊंगी। विद इन अ सेकेंड मेरी पूरी फेस आप देख सकते हैं वीडियो में, मेरी पूरी फेस बिगड़ गई, मेरी पूरी फेस जलने लग गया और टेक्सचर हो गए, मेरे पूरी फेस में पस भरे छोटे छोटे दाने आ गए। एकदम से मेरी दुनिया इधर की उधर हो गई। मैं इतनी ज़्यादा शॉक्ड थी कि क्या हो गया, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि किससे हुआ, और ऊपर से इतना ज़्यादा जल रहा था मेरी फेस कि मैं मतलब रोने लग गई कि हाय भगवान क्या हुआ मेरे साथ। आप देख सकते हैं मेरी फेस की हालत क्या है। और आ, मैं अभी हंस रही हूँ, पर उस टाइम मेरी जो मेंटल जो सिचुएशन थी दैट वाज नॉट ओके. क्योंकि जब भी मुझे कोई भी infection इस तरह की बर्निंग या फिर इन्फ्लेमेशन होती थी तो within thirty to one hour, thirty minutes to one hour मुझे ये जो infection है रिएक्शन कम हो जाता था, बैक टू नॉर्मल मेरी स्किन हो जाती थी। बट ये नहीं हुआ। मैंने आइस अप्लाई किया, मैंने बहुत कुछ अप्लाई किया, बट वो जो सेंसेशन, जो बर्निंग सेंसेशन वो बढ़ता गया विथ टाइम। तो मैंने मेरा जो जो कि स्किन केयर था एक्स्ट्रा, मैंने उसे कंप्लीट किया। दैट्स टोनर. मैंने टोनर के लिए यूज़ किया था Centela Aciatica का वो टोनर और उसके बाद मैंने बस moisturizer यूज़ किया दैट इज़ वो आ, क्या था? हाँ Cetaphil का। तो मैंने बस moisturizer यूज़ किया उसके बाद चलो मेरी स्किन को इस तरह से छोड़ दिया। मुझे पता नहीं था कि कब तक ये ठीक होगा बट विद इन टाइम में जब भी स्किन पे अप्लाई कर रही थी कुछ बहुत ज़्यादा जलन हो रहा था मुझे। आई I mean mean, मुझे ठंडा मेरी स्किन पे कुछ ठंडा दोगे तो भी मुझे राहत मिल रही थी। तो, तो अचानक से मैंने बर्फ़ बर्फ़ रब करना स्टार्ट कर दिया। आइस रबिंग से मुझे बहुत ज़्यादा सुकून मिल रहा था बहुत ज़्यादा ठंडक महसूस हो रही थी तो I was feeling a bit relieved. That was a very painful situation. मैंने सब कुछ किया, मैंने डाइटिंग भी चेंज कर दी थी। मेरी डाइटिंग बहुत ज़्यादा नॉर्मल एंड बहुत ज़्यादा हेल्दी डाइट हो चुकी थी। Three litres of water a day, मैंने बहुत ज़्यादा green tea P, green vegetables मैंने खाया। तो मुझे एक्चुअली मेरी स्किन की जो हालत थी वो मैंने चाहा कि वो इंटरनली मैं उसको ट्रीट करूँ, तो मैंने स्टार्ट कर दिया। एक्सरसाइज मैं करती थी, तो जब भी मैं एक्सरसाइज करती थी तो भी मुझे बर्निंग होती थी। I mean whenever मेरी फेस पे जो ब्लड फ्लो बढ़ती थी तो मुझे पेन स्टार्ट। तो एक दिन गया, दूसरे दिन गया, तीसरे दिन गया, तो मुझे बहुत डर लगने लगा कि शायद डॉक्टर के पास ना जाना पड़े। तो मैंने रिसर्च स्टार्ट कर दी कि क्या हुआ, कैसे, किस तरह के इन्फेक्शंस होते हैं। आ, मुझे बहुत कॉम्प्लेक्शंस हो रहे थे कि हाँ मुझे शायद एक्जिमा तो नहीं है, बट कोई एलर्जी तो नहीं है। बट मैंने उसी दिन एक भी खाया तो और भी ज़्यादा मुझे टेंशन होने लगी, बट एक से मुझे एलर्जीज नहीं है। तो वही सब कुछ रिसर्च करने के बाद मुझे पता चला कि जस्ट नॉर्मल एलर्जी जो कि कोई बैक्टीरिया के कारण होते हैं आपकी स्किन पे। तो मुझे राहत मिली, चलो ठीक है, it's not major thing, but जो हालत आप देख सकते हो मेरी स्किन की, उसको देख के कौन नहीं कहेगा कि ये कोई नॉर्मल थिंग है, कौन नहीं कहेगा। मेरी फेस की जो ये साइड है आप देख सकते हो, मार्क्स कितने सारे हैं ये साइड। तो दैट वाज माई जर्नी. और अभी मेरी स्किन की हालत आप देख लो कुछ इस तरह के, ठीक है, एकदम नॉर्मल है, ओके है, कुछ वगैरह पिंपल वगैरह, एक्टिव पिंपल्स वगैरह कुछ नहीं है, मार्क्स है थोड़े बहुत, मुझे उसके ऊपर काम करना है क्योंकि बहुत बुरी तरीके से अफेक्टेड हो गई थी, तो मार्क्स है। उसके अंदर मेरे जो नेक पे भी मेरे आने लगे, उस डे के बाद मेरे नेक पे भी मुझे आने लगे इन्फेक्शंस, तो अभी नहीं है, थोड़े से रफनेस इस एरियाज पे है मुझे नेक में, but nothing else. Thank you so much for watching. If you are new to my channel, then please, please do subscribe and follow for more such videos. Thank you.